तो दोस्तों, आज मैं आपको एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल का सेव टमाटर की सब्ज़ी बनाने की रेसिपी बताने वाली हूँ। इसे हम बहुत आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं। तो रेसिपी को ध्यान से ज़रूर देखना। चलिए इसके लिए यहाँ पर मैंने सात आठ लहसुन की कली ली, दो हरी मिर्च ली है, तीन टमाटर लिए हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया। इसे हमने इस तरीके से कट कर लिया है। अब हम इन सबको एक मिक्सी जार में डालेंगे और एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये पेस्ट बना लिया है। तो अब हम गैस की तरफ़ चलते हैं और गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है। इसमें हम तीन बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को हल्का सा गर्म होने देंगे। अब हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे को चटकने देंगे और साथ में हम इसमें आधी चम्मच राई डालेंगे। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे और चम्मच से अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखना है और साथ में हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। उसे भी प्याज के साथ में अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ पर हमें प्याज को ब्राउन होने तक पकाना है, इसलिए गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है, लो नहीं करना है। तो यहाँ पर हमारे प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। ये देखो इस तरीके से ब्राउन हो जाना चाहिए। अब हम इसमें एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, उसको भी अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हमने जो पेस्ट बना के रखा था उसको डाल देंगे और उसे भी प्याज के साथ में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे टमाटर अच्छे से गल जाए, इसके लिए अब हम यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने से प्याज और टमाटर जल्दी गलने लग जाते हैं। अब हम इसे ढककर पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर सीजने देंगे। तो यहाँ पर हमारे टमाटर एकदम अच्छे से गल जाना चाहिए। तो प्याज और टमाटर से एकदम ऑयल छूटने लग जाना चाहिए। तो पाँच छः मिनट के बाद में हमारा मसाला कुछ इस तरीके से सीज गया है और ऑयल उन सबसे अलग होने लग गया है। तो बस इस स्टेज पर हम पीसे हुए मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैं एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून गरम मसाला, एक टेबल स्पून सूखी हुई कसूरी मेथी डालेंगे। तो कसूरी मेथी ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो डाल सकते हो। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाले में और एक दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसको इसी तरीके से हम भूनेंगे। अब हम इसमें हरा धनिया डालेंगे, उसे भी मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें रेस्टोरेंट स्टाइल वाला स्वाद देने के लिए फ्रेश मलाई डालेंगे। तो यहाँ पर मैं घर की दो चम्मच फ्रेश मलाई डाल रही हूँ। आप चाहो तो इसमें क्रीम भी डाल सकते हो। इसे मसाले में बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है। गैस की फ्लेम आपको मीडियम रखना है और कंटिन्यूसली इस तरीके से चम्मच से चलाते रहना है।
ताकि जो हमने मलाई डाली है वो मसाले में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और मसाला एकदम ऑयल छोड़ने लग जाए। तो इस तरीके से हो जाना चाहिए बिल्कुल। इससे मलाई का कच्चापन भी दूर हो जाएगा और मलाई मसाले में बहुत अच्छी तरीके से सीज जाएगी। तो अब हम यहाँ पर एक गिलास पानी डालेंगे और अगर आप sev ki sabji थोड़ी सूखी खाना पसंद करते हो तो ज़्यादा पानी मत डालना, लेकिन एक गिलास पानी ठीक है। तो अब हम इसे ढककर छः सात मिनट के लिए अच्छे से उबलने देंगे। तो छः सात मिनट के बाद में यहाँ पर हमारी ग्रेवी अच्छे से उबल गई है। तो दोस्तों, अब मैं यहाँ पर एक बटर की टिकिया डाल रही हूँ। तो ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप प्रॉपर रेस्टोरेंट वाला टेस्ट चाहते हो तो इसको ज़रूर डालना। और दो छोटे टमाटर मैंने इस तरीके से कट करके डाले हैं। और बस हमको सिर्फ अभी एक दो मिनट के लिए इसको सीजने देना है, ताकि हमने जो बटर की टिकिया डाली है वो पूरी तरह से ग्रेवी में अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो एक दो मिनट के बाद में ये अच्छे से उबल गया है, मतलब हमने जो बटर की टिकिया डाली थी वो अच्छी तरीके से पूरे मसाले में मिल गई है। तो अब हम इसमें sev डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप भर के, यानी एक कटोरी भर के sev डाला है। और अब हमको sev को यहाँ पर इसमें सिजाना नहीं है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे, ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारी sev tamatar ki sabji सर्व करने के लिए तैयार है। और इस सब्जी को आप प्लेन रोटी के साथ में खाओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, और चाहो तो ऊपर से चीज़ से गार्निश कर देना। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी रेसिपी को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ।